हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Money9 और ये है ट्रेंडिंग स्टॉक्स। आज हम बात करने वाले हैं पीएनसी इंफ्राटेक के बारे में, जो एक नेगेटिव खबर की वजह से 20% के लोअर सर्किट में लॉक्ड है। पहले खबर जान लेते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज ने आज पीएनसी इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्राटेक और उसके दो सब्सिडरीज पर एक साल के लिए बैन लगा दिया है। इस बैन के अंतर्गत pnc infra और उसकी दो सब्सिडरीज PNC Khajuraho highways and PNC Bundelkhand highways road ministry के टेंडर्स पर अक्टूबर 18 से एक साल के पीरियड तक बिड नहीं कर पाएगी। रिपोर्ट्स के अनुसार ये बैन सीबीआई की ओर से की गई एक ब्राइबरी इन्वेस्टिगेशन से लिंक्ड है। अब जानते हैं कि इस बैन से कंपनी के फाइनेंशियल्स पर क्या असर पड़ेगा। पीएनसी की ऑर्डर बुक करीब 19,100 करोड़ की है, जिसमें से 38% ऑर्डर मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे से हैं। पर नोट कीजिएगा कि कंपनी ने क्लैरिफिकेशन दिया है कि इस बैन का उसकी एग्जिस्टिंग ऑर्डर बुक पर कोई इंपैक्ट नहीं होगा। पर चूंकि 38% ऑर्डर बुक मिनिस्ट्री के थ्रू आती है तो गाइडेंस पर मेजर इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। पीएनसी ने अपनी एक्सचेंज फाइलिंग में यह भी कहा कि इस बैन से उसकी कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज पर कोई इंपैक्ट नहीं होगा एंड बाकी एक्टिविटीज पर होने वाले इंपैक्ट को भी इवैल्यूएट वो कर रही है और जल्द से जल्द ही जानकारी शेयर करेगी। पर पीएनसी ने इस क्लैरिफिकेशन के बाद मार्केट पर कोई असर नहीं पड़ा और आज स्टॉक 20% के लोअर सर्किट में बंद हुआ। ध्यान देने वाली बात यह है कि स्टॉक ने 27 मई से डाउन ट्रेंड में है और हर छोटे पुल बैक ने मार्केट ने फॉलो ऑन सेलिंग की है, जिसकी वजह से प्राइस चार्ट में एक डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल देखने को मिल रहा है। टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करें तो आरएसआई ने के मुताबिक स्टॉक आज करेक्शन के बाद ओवरसोल्ड जोन में आ चुका है और पीएनसी के स्टॉक ने आज अपना 9 डे सिंपल मूविंग एवरेज भी तोड़ दिया है and medium to long term price action की बात करें तो वो भी वीक नजर होता हुआ दिख रहा है। अगर पीएनसी की परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो 2024 ईयर टू डेट पहले 10 महीनों में स्टॉक ने करीब 4% का रिटर्न दिया है। अगर इससे निफ्टी को कंपेयर किया जाए तो निफ्टी 14% ऊपर है और पिछले 6 महीने में पीएनसी का स्टॉक लगभग 16.5% डाउन है एंड पिछले 3 महीने में ऑलमोस्ट 29% की गिरावट देखने को मिल रही है। अगर एक्सपर्ट रिपोर्ट की बात की जाए तो जेएम फाइनेंशियल ने पीएनसी को बाय से डाउनग्रेड करके अब होल्ड करने का एडवाइस किया है एंड प्राइस टारगेट कट करके 410 का कर दिया है, जो आज की क्लोजिंग से 12% ऊपर है। रिपोर्ट में जेएम फाइनेंशियल ने ऑर्डर इनफ्लो गाइडेंस और रेवेन्यू गाइडेंस एस्टिमेट्स भी स्लैश कर दिए हैं।